आप अप गर्मेंट नो रोज बैट के क्रिटिसाइज किता है कद उसी गर्मेंट दा हिस्सा बनन दी कोशिश किती है सो मैं अठाई साल दी उमरते सिविल सर्विसेज दी त्यारी शुरू खाते मैं चार बार UPSC मेंट जिता, मैं चार बार फेल होया जड़े लगे रहे और खिटना किते जदूर कढ़े ती जड़े नहीं भी कढ़े ना जड़े बंदे ने दो टाई साल इनी मेंट करनी सिखली बिना किसी reward दे, बिना किसी पैसे दे, पियोर मेंट सिखली और कितना किते जिन्दगी सक्सीड होई जाएगा सवाज मेरी ये थोनों चनौती भी है सच्ट्रिकाल जी, मेरा नाम जगनूर सिंगरेवाल है ते मैं साल 2018 विच पीचेस एक्जाइम विच स्टेट विच सेकेंड आया मेरी सिविल सर्विसेज दी त्यारी ते सिविल सर्वेंट बनन दी जर्नी शुरू ही छतरपुर नाम दे एक स्लम विच जो की दिल्ली विच स्तित है इथे मैं एक Teach for India नाम दी मूउमेंट विच प्राइमरी स्कूल, प्राइमरी सरकारी स्कूल छतरपुज विच सेकेंड ते थर्ड क्लास दे बच्चा दा टीचर सीगा एक मूउमेंट इस दिड़ स्कूल प्राइल शुरू किती गई सी के हर बच्चे विच एक काबलियत है चाहे सुसाइटी उनानों एक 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 कियो किसे जोगे नहीं चाहे उनानों एक दस्या आजाए रोज कि उनाने अग्ये कुछ नहीं बानना अजाई एक स्टूडेंट मेरकोल सीगा नसरु दिन जीदे पयो लेबर कारदे सी ते जीदे माता जी कोई काम नी कारते सी कार बहुत ही गरीब परिवार ते उदे कपड़े भी कई वार फटे हुन दे सी पर इस बच्चे विच कुछ खास सी हर रोज स्ट वजे स्कूल तो एक कंटा पहला इने क्लास हुचा जाना हर रोज स्कूल तो बाद एक दो कंटे बाद इने बैठा है रहना सर मिनू थोड़ा होर पड़ा दो मसा इनू करे पेजना अगला दिन इने फिर आ जाना मैं एक नवा टीचर सी काफी बार मेर तो क्लास ना कंट्रोल हो नी पर नसरुदीन ने अई जी मच्यॉरिटी दिखानी लीडर्शिप दिखानी कि कल्ले बैठ के बच्चे नो समझा रहे हों दा सी कि यारू अपन वही मौका मिला है पढ़न दा अपपा इनो गवाईये नाव आउ ते आन देके पढ़ लिये तीजी क्लास दे बच्चे वेच इन्नी मच्यॉरिटी सी ए बच्चे नो इक वार मैं प्राइज देता क्लास विच बच्चे नो मोटिवेट करन ली कि लीडर अला बैच है क्ला मेरकुल बच्च आया के अंदा सर ए बच्च मिनू ना दो मैंनू पता है तुसी मिनू मोटिवेट करन ली दे रहे हूं एक इसी होर बच्चे नो दे दिया ता शायद हो मोटिवेट हो जाए अई जा रिमार्क्वल बच्चा सी नसरुदिन किते अगे मेचौरिटी वेच मेनत वेच तीजी जमात वेच आठनौ साल दी उमरते अज कंपेर टू मी मेरकुल तो उस ताम कोई मेचौरिटी सी भी नहीं है जी पहले साल दी पड़ा इतवाद नसरुदिन पिंड गया पर कदे वापिस नहीं आया नसरुदिन दे परिवार नू पिंड शिफ्ट करना पह गया क्योंकि शैर वेच उनना कोई काम नहीं सी स्कूल उन्हें जरूर शुडू किता पिंड वेच वी पर उथेव कॉलिटी एजुकेशन ना मिल पाई साल दो साल बाद आर्थिक तंगी होर वदी ते जद मेरी नसरुदिना गाल हुई ता बंबे वेच किते टाब वेच पांडे मांज रहा सी ते पड़ा इच उट चुपकी सी एगाल देखके मेरा जरूर दिल टुट्या इसलिए नहीं के एक बच्चा सी जिनू पड़ा इन मेल पाई पर मिनू उस नसरुदिन वेच एक मेर तो जादा प्रतिवा अला बुंडा दिखदा सी पर नाली नाल एक बहुत इंटरस्टिंग रिलाइजेशन हुई के नसरुदिन था एक बच्चा सी जिनू मैं जानदा सी पूरे पंजाब वेच पूरे इंडिया वेच अईजे किनने बच्चे होने हर कोने वेच जिनना नू कदे अपना पोटेंशिल रिलाइज करें दी ऑपर्चूनिटी ही नहीं मिल रही है तेसे नाल मेरे अंदर एक दिर्थ कम कल पाया कि यह अपनी जिन्दगी दा कोई मतलब कारना है ता शायद एही मतलब है कि ए बच्चा नो ए समाज दे तबके नो एक उपर्चूनिटी देना बहुत ही ज़रूरी है इसलिए नाली नाल एक होर दोस्त ने मेरे बड़ी वदिया गल समझाई तो केंदर तुसी समाज क्रिटिसाइज दो बहुत कर दे हो पर कदे समाज विच सल्यूशन बनन दा कोशिश किती है आपा गवर्मेंट नो रोज बैटके क्रिटिसाइज किता है कदे उसी गवर्मेंट दा हिस्सा बनन दी कोशिश किती है जे आपा पड़े लिखे लोग जिनना नो रब करके पेरेंट्स करके एक उपर्चूनिटी मिली है आपा गर्मेंट दा कदे हिस्सा नहीं बनांगे, ता फिर आपा गर्मेंट क्रिटिसाइज करन दा हक भी कैमेरा कदें। जे मैं चांदा सी कि नसरुदीन वर गे बच्चा नो अपर्चुनिटी मिले, ता मैंनों नौक रिछाड के सिविल सर्विसी पड़ा इकर अंदा रस्ता साफ दिख रहा सी, सो मैं अठाई साल दी उमर ते, सिविल सर्विसी जी तियारी शुरू करती, यह तियारी सौखी नहीं सी, मैं चार बार UPSC में जितता, मैं चार बार फेल होया, हर बार एक डिफरेंट रीजन पर फेल होंदा र इस सारी चीज़ां चो तेन-चार चीज़ां मैंनों बहुत खास सिखन नों मिलियां, जड़ी मैं थोड़े नाल शेयर करना चाना, पहला ता एक त्यारी शुरू करना दी, कोई लेट उमर नहीं होंदी, मैं 28 साल दी उमर तो पहला मैं यह भी नहीं पता सी, इस एक्जाम द मेरे लिए रीजन नसरुदीन सी, समाज एक अन्याय सी, किसे लिए रीजन परिवार हो साद है, बचपन दा सपना हो साद है, बट अपना रीजन रोज आपने आपनों याद दवाना पएगा, ज़िए आप आए मोटिवेशन चानने है, खैर डेट साल होया त्यारी दा, ते मेने एक बहुत अच्छे दोस्त मिले, जो खुद मोटिवेशन लब रहे, इसी पर इसी ने एक दुझा साह दिता, ते असी लाइबरी जाके बैन लगे, जद लाइबरी जाके बैठे ता देखे साधे वर के सो बंदेने, जद रोज जूज रेने, उनना देखे मोटिवेश अच्छा दिखे, एक डॉक्टर दिखे, जो पढ़ रहे सी, मोना अगल किती, मैं कि मैं थोड़ने आल त्यारी करना बड़े मेंती हूं, ते मेरी त्यारी डबल होगी, असी आक्ठो जे लाइबरी दे एंड तक पढ़ना, और दॉक्टर बहुत ही मेंती सी, उस तो आज अस सो हाना टाइम एही सी, जिश्च मैं त्यारी पूरी इंजॉई किती, खेर साल बीत्या, हुन मेरी सेलेक्शन होगी PCS, हुन मैं क्या, हुन चलो ठीक है, रैंक आ गया, हुन होर त्यारी करनी ओखी है, बट इत्थे मिन्नों एक होर कुलीग मिले, जड़े केंदे, आपा नौ अबरी बेठे रेना, एक-दो वाज जाने, ते इसनाल फिर एक नवा जोश आया, खेर तीजी अटेम्ट भी बीती, चौथी अटेम्ट भीती, ते UPSC फिर ना क्लीर होया, हुन लाइव वधिया चल रही सी, गवर्मेंट नौकरी भी सी, इनी देर च, एक आखरी अटेम्ट आया, मैं कि एक वार होर ट्राइ कर लिया जाए, कि पता PCS ची इंप्रूव्मेंट हो जाए, पर मेरे अंदर बिल्कुल जोश नी सी, थक भी चुक्या सी, बोर भी हो चुक्या सी, इस ताइम थैंक्फुली मैंनो एक होर अपना जूनियर मेला, जड़े मेरा ट्रेनिंग कार बहुत होर लोग मैं लाइबरीज देखे, जड़े मेरे तो काट नी सी, जड़े मैं कदे रेहावी हैं, ए ओही बंदा सी, जीना चार साल पहला फेलियर भी देखिया, उन्हों ही सकसेस मिलया, जड़ मेरा टाइम सी मेनों मिल गया, तैसिंग हर केसे दीक आपनी जर्नी है, जड़ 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 टाइम आएगा, आपने सकसेस मिलेगा, बहुत बंदे मेरे तो कट, प्रतिवाले जड़े उन्हों लाग दा सी, सकसीड भी किते, बहुत मेरे तो ज़्यादा मेहनती बंदे, ज़्यादा डिजर्विंग बंदे भी नहीं सकसीड किते, फरक उन्नी एक चीज में जरूर देखिये, जड़े लगे रहे और कितिना किते जरूर कड़ गे, तिज़े नहीं भी कड़े ना, जड़े बंदे ने दो टाई साल, इन्हीं मेंत करनी सिख ली, बिना किसी रिवाड दे, बिना किसी पैसे दे, प्यॉर मेंत सिख ली, और कितिना किते जि इंट्रस्टिंग चीज देखी इत्थे बहुत ही जादा वदिया बंदेने जेड़े रोज सिस्टेम नाल जूज रेने जेड़े इनने में तीने के सतो दिन बारावर एकंटे काम कर देया समाज विच चेंज ले अनली बहुत अच्छे लोग लगातार थोड़ा इंतजार कर के तुसी उनना नाल जुड़ों ते गर्मेंट सर्विसेश चाहूं ए मेरे सीनियर्ज भी ने जड़े मेनों रेगलर्ली मोटिवेट कार देने जूनियर्ज भी ने हर जगा बैठेने बठिंडा विच अभी शेक बिशनोई नाम दे कोपरिटिव इंस्पेक्टर ने जड़ हर रोज अपनी जॉब तो बाद जाके स्लम्च बच्चा नू पढ़ान देने एज़े कई लोग ने पंजाब दे हर कोने विच एक पंजाब यूथ लीडर्स प्रोग्राम नाम ता प्रोग्राम शुरू है जड़ा फत्यगर साब जिले विच बहुत सारे लोका नू स्कूल जान ली प्रफसाहित कर रहा है यंग लीडर्स इमर्ज कर रहे कि अंदर से पंजाब सौ लीडर्स कर देने दोस्तों मैं चाहूंगा आप इस पंजाब दी सिर्जन बारे सोचिए एक सपना लिए कि हर ब्लॉक विच हर तैसील विच अजया दिर्श्वाद बंदे कथे होन लगे तक कैमें ओ कठे सिस्टम नो इंपक्ट कर सकंगे एंजियो दे लोग, गर्मेंट दे लोग, कॉर्परेट वाले लोग, बुद्धी जीवी, मीडिया, इस सारे कठे हो के समाजिक सल्यूशन नो मोड देन लगे तक हॉली हॉली करके आपका क्यों नहीं पंजाब दी प कोने कोने इच लोगे कारेने, कि तुसी उना नल, हच, हथ बढ़ा ले तियार हूँ, यहां फिर आपका ओही निराशावाद अली गल करनी है कि इत्थे कुछ नहीं हो साधा, क्वेश्चन ए है कि तुसी उस्टेप लओंगे यहां तुसी क्रिटिसाइज करोंगे, सवाज मेरियत होनों चनौती भी है कि तुसी उस्टेप लाएन ले तियार हूँ, मार्गेट मीड ने क्या है, कि जद भी इतिहास विच, सुसाइटी विच कदे चेंज आई है, आरे अपनी राए कॉमेंट सेक्षिन विच सानु दसो, अधे आपड़े मित्रा नाल ए वीडियो शेर करना ना पुलियो,